Paytm Clone Kaise Banaye. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि पेटीएम का आप क्लोन ऐप कैसे बना सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे दोस्तों अगर आपको क्लोन ऐप बनाना है आपके पेटीएम का, तो उसके लिए दोस्तों आपके पास दो तरीके होगा। ठीक है, तो वो कौन सा दो तरीके हैं जिसके मदद से आप अपने पेटीएम को क्लोन कर सकते हैं, ये मैं आपको शो करके इस वीडियो पे बताऊंगा। तो वीडियो को शुरू से लेके अंत तक देखिए। वीडियो शुरू करने से पहले मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहला जो ऑप्शन आपको मिलेगा वो है आपके मोबाइल ऐप पर। ठीक है, आपके मोबाइल पे एक डुअल ऐप का ऑप्शन होगा या फिर डुअल मैसेंजर या फिर क्लोन ऐप का ऑप्शन मिलेगा। ठीक है, जो कि दोस्तों आपको सेटिंग पर जाना होता है एंड then shortcut तरीके अगर आप सर्च करना चाहोगे तो आपको मिलेगा यहाँ पे सर्च। ठीक है, सेटिंग सर्च, और यहाँ पे आप सर्च कर सकते हैं अपना क्लोन ऐप सेटिंग। तो यहाँ पर आप डुअल ऐप भी सर्च कर सकते हैं। ठीक है, तो मेरे मोबाइल पे जो ऑप्शन है वो होगा यूटिलिटीज़ के ऑप्शन पे, जो कि लिखा हुआ है पैरेलल ऐप्स। ठीक है, तो पैरेलल ऐप्स का जो ऑप्शन है उसमें हमें जाना है और वहाँ पे जाके आप ये बटन को ऑन कर देना है। इसको ऑन करने से क्या होगा, हमारा जो पेटीएम है उसका क्लोन बन जाएगा और वो क्लोन ऐप जो कि आपको स्क्रीन पे दिखाई देगा। ठीक है, तो यहाँ पर आइए मैं आपको शो करके बता देता हूँ। तो ये आप देख सकते हैं पेटीएम का क्लोन आ चुका है यहाँ पर। तो इस तरीके से आप यहाँ पे पेटीएम का भी क्लोन ऐप बना सकते हैं। अभी दोस्तों दूसरा जो तरीका है वो दोस्तों थर्ड पार्टी एप्लीकेशन के थ्रू आप कर सकते हैं। ठीक है, थर्ड पार्टी एप्लीकेशन जैसे कि आप अगर प्ले स्टोर में जाते हैं तो एक एप्लीकेशन मिलेगा पैरेलल स्पेस करके, तो आपको वो एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना है। ठीक है, आपको वो एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना है, जैसे कि ये हो गया पैरेलल स्पेस। तो ये ऐप के थ्रू भी आप पेटीएम को डुअल करके यूज़ कर सकते हैं या फिर पेटीएम का क्लोन बना सकते हैं। ठीक है, तो इस तरीके का डुअल ऐप या फिर पैरेलल स्पेस जैसा जो कि ऐप्स को क्लोन, ऐप्स का क्लोन बनाते हैं, ऐसा ऐप आपको काफ़ी सारे जो है मिल जाएगा प्ले स्टोर में। तो आप प्ले स्टोर में जाके कोई भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं जो कि पैरेलल ऐप्स आपका यहाँ पे क्रिएट करेगा या फिर आपका क्लोन ऐप बनाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से दोस्तों आप ये दो तरीके के मदद से आप पेटीएम का क्लोन बना सकते हैं और उसके बाद दोस्तों आप दो ही जगह पर पेटीएम यूज़ कर पाओगे, ठीक है। तो ये था दोस्तों पेटीएम का क्लोन बनाने का तरीका। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.